हेलो एवरीबॉडी, दोस्तों Jaipur में वैकेंसी निकली है ITI के लिए, अप्रेंटिस की पोस्ट के लिए। तो यदि आपने ITI कर रखी है और आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए, हो सकता है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका साथी राजेश, स्वागत करता हूं इस वीडियो में और हमारे चैनल पर जिसका नाम है knowledge tv desi taau। कैसे हो आप सभी दोस्तों? इस चैनल पर हर रोज़ एक या दो वीडियो job या job से जुड़ी जानकारी पर मैं लेके आता रहता हूं, जो आपके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल ज़रूर होती है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी वीडियो आपकी मिस ना हो। तो अब बात करते हैं कि अप्रेंटिस की वैकेंसी किसके लिए निकली है और कौन फार्म अप्लाई कर सकता है, कैसे फार्म भरना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, North West Railway recruitment cell Jaipur में ये वैकेंसी निकली हुई है, यानी कि रेलवे में अप्रेंटिस करने के लिए वैकेंसी निकली है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। आगे यदि हम बात करें कि फार्म कब स्टार्ट हुए हैं तो फार्म, फार्म 30 नवंबर से स्टार्ट हो चुके हैं और 30 दिसंबर तक आप फार्म अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जनरल कैटेगरी की और ओबीसी कैटेगरी की फार्म भरने की सौ रुपये फीस लग रही है। ठीक है, और जो एससी है, एसटी है, फिजिकल हैंडीकैप है, उनकी फ़ीस की कोई भी फीस नहीं लगेगी उनकी। ठीक है, जो आपको फीस पे करनी है जनरल और ओबीसी कैटेगरी को, वो आपको डिमांड ड्राफ्ट कटवाना है in favour of senior DFM Jhansi payable at Jhansi. ठीक है दोस्तों, आगे बात करते हैं कि आपकी लोकेशन कहाँ रहेगी, एग्जाम की लोकेशन, आपका एग्जाम बेस पे इसमें सिलेक्शन होगा। तो एग्जाम लोकेशन आपकी नॉर्थ वेस्ट डिजाइन। ठीक है, तो आगे है कि कौन फार्म अप्लाई कर सकता है, एज कितनी वैलिड है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मिनिमम एज पंद्रह साल आपकी होनी चाहिए तो आप इस फार्म को अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम एज आपकी चौबीस साल, जो एस सी एस टी है उनके लिए उनतीस साल है मैक्सिमम एज, और जो ओ बी सी कैटेगरी है उनके लिए सत्ताईस साल है मैक्सिमम एज। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं टोटल पोस्ट कितनी है, टोटल वैकेंसी कितनी है। तो दो हज़ार नब्बे टोटल वैकेंसी है यहाँ पे आपके लिए। ठीक है, आगे यहाँ पे डिवीज़न वाइज भी वैकेंसी की अलग अलग कर रखी है। अजमेर डिवीज़न में इतनी है, बीकानेर में इतनी है, Jaipur में इतनी है, जोधपुर में इतनी है, बीटीसी कैरेज एंड अजमेर डिवीजन में इतनी है।
ऑस्ट्रेलिया के कलबा में गाने मारी बोली आले चाल सही बीट। मेलबर्न सिडनी की मेन मार्केट।
हेलो, राम राम। बढ़िया जी। हाँ देखा था भाई सवेरे। चल ठीक है, बनाऊंगा भाई। ना वीडियो कौन बनाई थी उस टाइम तक। हाँ सवेरे देख ली थी मैंने भाई। ठीक।
ठीक है, तो यहाँ पे अलग अलग वैकेंसी आपकी दे रखी है। उसके बाद है आपका जो पे स्केल है वो अप्रेंटिस का जितना पे स्केल होता है वो होता है। तो यहाँ पे आती है बात क्वालिफिकेशन की। Candidate who have completed their tenth level examination with minimum पचास परसेंट मार्क, दसवीं में आपके पचास परसेंट नंबर होने जरूरी है और ITI सर्टिफिकेट हो आपके पास तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, how to apply, candidate can apply through link provided below और they can also apply through official website of RRC Jaipur before तीस दिसंबर। तो दोस्तों आपको ऑनलाइन फार्म भरना है। ठीक है, यहाँ पे आपके क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, फोटोग्राफ चाहिए, आपका सिग्नेचर चाहिए। ठीक है, तो selection will be based on merit interview base. ठीक है, तो यहाँ आपके अलग अलग से लिंक दे रखे हैं, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ क्लिक करके अब बात आती है कि कौन कौन सी ट्रेड है। तो दोस्तों यहाँ से आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। लगभग सभी ट्रेड है ITI की, लगभग सभी ट्रेड ITI की इसमें दी हुई है। ठीक है, तो दोस्तों बस यदि आपने ITI कर रखी है तो आप इस नोटिफिकेशन का ज़रूर चेकआउट कर लें ताकि आप इस अप्रेंटिस के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकें। तो दोस्तों जब भी कोई बड़ी अपडेट आती है या छोटी अपडेट आती है, वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी दी जाती है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी वीडियो आपकी मिस ना हो। ये वीडियो आपने यहाँ तक देखी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का दिन शुभ रहे।